Welcome to safe structure. आज का टॉपिक है कुछ मिस्टेक प्रैक्टिकल फील्ड में जो होता है। ये सारी जो चीज़ मैं बताऊंगा ये मैं मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताऊंगा, जो प्रैक्टिकल फील्ड में मैं खुद देखा हूँ और ये आपके आंखों के सामने ही होगा प्रैक्टिकल फील्ड में, क्योंकि जाहिर सी बात है वो जो वर्कर्स काम करते हैं वो इतना नॉलेजेबल नहीं है, आपके तरह इंजीनियर्स इंजीनियरिंग पढ़ के नहीं आया वो, तो ये मिस्टेक करेगा। तो वहाँ पर वो मिस्टेक आपको रेक्टिफाई करवाना होगा, आप वहाँ पर खड़े रह के उसको रेक्टिफाई करवाओगे, आप रोकोगे उसको कि वो मिस्टेक ना करे। तो देखिए, पहले बात तो जो ये सारी चीज़ आप सब लोगों ने देखा है कि ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है, ये बहुत बुरा चीज़ है, इसको रोकिए, ये ना करे इसीलिए इसको रोकिए। क्योंकि होता क्या है, अगर इसको काट दो ना, जाहिर सी बात है ये चीज़ लोड लेगा, बीम लोड लेता है ना, सिर्फ यहाँ पर ही नहीं ऊपर का बीम भी काटता है। ये तो खूब ऐसे लिंटल बीम है, लेकिन ऊपर का जो बीम है ना, ये वाला बीम, यहाँ पर जो बीम है वो, वो बीम भी काटता है, कॉलम भी काट के ये जो पाइप कौंसिल वायरिंग का इलेक्ट्रिकल पाइप वो डालता है। लेकिन ये करना बहुत बुरा है, क्योंकि इसके बाद ये करेगा क्या, यहाँ पर फिलर और सीमेंट, मतलब सैंड और सीमेंट देके इसको फिल कर देगा, तो यहाँ पर कंक्रीट का पोर्शन तो आया ही नहीं, तो फिलर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ नहीं लेता ना, तो यहाँ पर ये दिक्कत आ जाएगा। और यहाँ पर ये हॉलो पोर्शन जो आ गया, ये तो स्ट्रेंथ नहीं लेगा ना, हॉलो पोर्शन, ये कंप्रेसिव स्ट्रेंथ तो ये नहीं लेगा। कंक्रीट का मेन मुद्दा क्या है, यूज़ क्यों करते हैं हम लोग कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लेने के लिए, और ये चीज़ स्ट्रेंथ नहीं लेगा। ये पूरा जो पोर्शन है ये स्ट्रेंथ नहीं लेगा, इसी वजह से ये बहुत हाई चांसेस है कि इसको मतलब ये स्ट्रेंथ, वो स्ट्रेंथ गेन ना कर पाए और फ्यूचर में फेल करे। तो ये चीज़ प्लीज़ रजिस्ट कीजिए, यहाँ पर भी, ऊपर भी, कॉलम पर भी अगर करे तो आप इंजीनियर हो तो आप इसको रजिस्ट करना। तो यहाँ इसके बाद देखो mix, देखो mix जो होता है ना, यहाँ पर वर्कर्स करता क्या है, ज़्यादातर ये एम ट्वेंटी में होता है। एम ट्वेंटी का ratio one is to one point five is to three है ना, और जो वर्कर्स है वो करता क्या है, one is to two is to three कर देता है। तो यहाँ पर दिक्कत ये आ जाती है, ये पॉइंट फाइव का एक्सेस सैंड डाल देता है अपने हिसाब के ठीक के लिए, मतलब उसको याद रहता है one is to two is to three. तो ये अगर one is to two is to three हो गया तो पॉइंट फाइव का एक्सेस फिलर आ जाएगा, जो कि स्ट्रेंथ को थोड़ा सा तो आ, ये मतलब प्रॉब्लम करेगा ना, थोड़ा सा तो प्रॉब्लम करेगा एक्सेस अगर फिलर आ जाएगा, क्योंकि ये जो सैंड है, सैंड फिलर है और स्टोन, यही तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मिलता है ना, और ये बाइंडर है।
तो ऑब्वियस सी बात है जो अगर ज़्यादा सीमेंट, अगर ज़्यादा सैंड आ जाएगा तो स्ट्रेंथ थोड़ा सा तो इफेक्टेड होगा ना। तो इस चीज़ का भी बारीकी से ध्यान रखना। समटाइम होता क्या है कि वहाँ पर अगर कोई साइड इंजीनियर होगा, अब में से कोई अगर साइड इंजीनियर हो तो अब लोग करना क्या, कास्टिंग से पहले वर्कर या कोई भी हो जो ये कास्टिंग का सुपरवाइज करता है, उसको बता देना कि रेशियो क्या होगा। वो अपने हिसाब से कुछ वर्कर्स अपने हिसाब से कुछ रेशियो बनाकर कास्ट करता है। मतलब अगर जो वो मशीन पर अगर अपने हिसाब से थ्री इज़ टू तीन दूनी छः इज़ टू तीन तीन है, ऐसे कुछ रेशियो बना लिया और लेबर्स को बोल दिया कि इस रेशियो में आप सैंड, सीमेंट और चिप्स डालो, तो इस हिसाब से डाल कर वो कास्ट कर देता है। लेकिन आप वहाँ पर बोल दोगे कि खुद से एक रेशियो बोल देना, अगर one is to one point five is to three होगा तो two is to one point five का डबल, थ्री इज़ टू थ्री का डबल, ये हो गया सिक्स। इस हिसाब से आप रेशियो बोल दोगे कि इस हिसाब से आप कास्टिंग करो तो ही वो कास्टिंग सही होगा। ये रेशियो भी बहुत गड़बड़ करता है, ठीक है। इसके बाद देखो कवर और बार अरेंजमेंट। ये बार अरेंजमेंट जो साइड इंजीनियर है इसको बारीकी से इसको ख्याल करना चाहिए। मैंने बहुत सारे कास्टिंग इसी वजह से रोका है। समटाइम मैं रोक भी नहीं पाता हूँ कि बहुत सारे प्रेशर्स आ जाता है कि मैंने पेमेंट कर दिया, कल कास्टिंग होगा, प्लीज़ इसको देखिए, तो बहुत सारे प्रॉब्लम आता है। इसीलिए साइड इंजीनियर का ये चीज़ बारीकी से ध्यान देना चाहिए। देखो यहाँ पर ये स्लैब के एक कॉर्नर लिया है, कॉर्नर लिया है मैं ताकि आपको ठीक तरह से समझा पाऊँ। एक स्लैब को अगर कंसिडर करो, स्लैब को अगर टू वे स्लैब को अगर कंसिडर करो तो मिड का एक जाली होता है जो सिंगल जाली होता है ना, ये वाला जो पोर्शन है मिड का, और यहाँ से लेकर ये ये वाला जो पोर्शन है डबल जाली, यहाँ पर यहाँ पर दो लेयर होता है ना। इस लेयर का शॉर्टर डायरेक्शन में जो बार होगा ना वो नीचे होगा। देखो ये नीचे है, ये बार शॉर्टर डायरेक्शन का, ये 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 नीचे है, और लॉन्गर डायरेक्शन का बार उसके ऊपर आएगा, इसको ऊपर आएगा। और सेम चीज यहाँ पर भी, यहाँ पर होगा क्या, टॉप पोर्शन पर, यही है टॉप पोर्शन पर शॉर्टर डायरेक्शन का बार ऊपर होगा। ये देखो शॉर्टर डायरेक्शन का बार ये है, ये ऊपर आ रहा है, ये ऊपर होगा, लॉन्गर डायरेक्शन का बार नीचे जाएगा साइड पर, यहाँ पर। और यहाँ पर ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये हो गए, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हो गए, और यहाँ पर शॉर्टर डायरेक्शन का बार, यहाँ पर मतलब ये वाला बार जो है, ये वाला डिस्ट्रीब्यूटेड बार ये ऊपर होगा और ये डिस्ट्रीब्यूशन बार है ये नीचे जाएगा।
ये होता क्यों है, क्यों किया जाता है, मैं एक छोटे से मतलब बहुत ही आसानी से मैं बता देता हूँ। ये डिफ्लेक्शन देखो, यहाँ का जो डिफ्लेक्शन है और यहाँ का जो डिफ्लेक्शन है, जाहिर सी बात है यहाँ का डिफ्लेक्शन कम होगा ना, लेंथ छोटा है और यहाँ का डिफ्लेक्शन ज़्यादा होगा। तो अगर कम डिफ्लेक्शन वाले लेंथ को अगर मैं नीचे देता हूँ और उसके ऊपर ज़्यादा डिफ्लेक्शन वाले पोर्शन को देता हूँ तो ये वाला पोर्शन कुछ तो डिफ्लेक्शन रेजिस्ट करेगा इसका, तो इसी वजह से ये नीचे दिया जाता है। वही पैटर्न हम लोग यहाँ पर भी देखते हैं। तो जाहिर सी बात है एक क्वेश्चन आएगा कि यहाँ पर भी तो नीचे का नीचे का पोर्शन का डिफ्लेक्शन आता है, तो हम लोग यहाँ पर टॉप पोर्शन का ऊपर क्यों देते हैं? देखिए यहाँ पर डिफ्लेक्शन ऊपर की तरफ होगा, क्यों? यहाँ पर नेगेटिव मोमेंट आ रहा है ना, यहाँ पर पॉजिटिव मोमेंट, यहाँ पर नेगेटिव मोमेंट। देखो अगर आई एस कोड को देखो, अगर खुद से कैलकुलेट करोगे फिक्स्ड बीम पर या फिक्स्ड स्लैब पर, तो यहाँ पर नेगेटिव मोमेंट आता है ना साइड पर, तो नेगेटिव मोमेंट पे अपर पोर्शन में डिफ्लेक्ट होना चाह रहा है। तो वही चीज़ इसका ही रेप्लिका यहाँ पर जा रहा है, यही फंडा हम लोग यहाँ पर लगा रहे हैं, है ना। तो यही चीज़ हम लोग यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं। इसके बाद देखो, डोंट अवॉइड कवर, एक कवर को अवॉइड मत करना। अगर कवर ठीक ठाक तरीके से नहीं दोगे तो कोरोजन आ जाएगा, अगर कोरोजन आ गया तो बहुत बुरा फेलियर होता है। मतलब इसका फेरस ऑक्साइड होकर साइज़ बढ़ जाता है फेरस का, तो वो चीज़ जो कंक्रीट है वो मतलब बॉन्डिंग टूट जाता है। तो इसीलिए ये जो कवर है, कवर को अवॉइड मत करना। तो स्लैब के लिए 15 एम एम अगर 8 एम एम बार हो तो, और 20 एम एम अगर 8 M M ten twelve M M से ज़्यादा, ट्वेल्व एम एम और उससे ज़्यादा अगर बार यूज़ किया जाता है तो 20 एम एम आप लोग कवर देना ही पड़ेगा। देखो बीम के लिए 25 M M as per S P sixteen, S P sixteen और 20 M M as per I S four five six, और column के लिए ऑब्वियसली 40 एंड फुटिंग के लिए 50। तो ये एक ओवरव्यू है। और लोकेशन के हिसाब से भी एक चीज़ है कवर का। अगर मॉडरेट एरिया होगा, अगर सी एरिया होगा, कोस्टल एरिया होगा, उस हिसाब से भी एक कवर का प्रोविज़न है, उसको भी देख लेना। मतलब कवर तो अच्छी तरीके से देना। देखो Curing, ये Curing ठीक तरीके से किया नहीं जाता, इस Curing को बिल्कुल भी अवॉइड मत करना क्योंकि क्रैक आ जाता है। तो Curing को अवॉइड मत करना, Curing को अच्छी तरीके से करना। और जितना दिन इंजीनियर प्रेफर करता है वहाँ पर साइड इंजीनियर, मतलब आप लोग जो वीडियो देख रहे हो, तो ये Curing मैंने एक वीडियो बनाया है कि कंक्रीट कैसे स्ट्रेंथ लेता है, तो इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो वहीं से आप लोगों को वीडियो को देखकर आप लोगों को एक अंदाज़ा लग जाएगा कि इस हिसाब से आपको Curing करवाना है।
तो मिनिमम पीरियड, देखिए ये भी चीज़ गलत करता है। ज़्यादातर बिल्डिंग या स्ट्रक्चर में करता है क्या है कि एक दिन बिल्डिंग बना के दो तीन दिन से वो खोलना शुरू कर देता है, वही अच्छी चीज़ नहीं है। कॉलम का अगर मिनिमम तो फोर्टी ट्वेंटी फोर आवर आपको टाइम देना ही होगा ना। इससे पहले ही बहुत सारे जो वर्कर्स है वो इससे पहले ही खोल देता है, ऐसा मत कर मत करना ना। और बीम का सेवन डे सॉफिट का, ठीक है, और फोर्टीन डे सिक्स मीटर अगर स्पैन होगा तो फोर्टीन डे प्रॉप खोल सकते हो फोर्टीन डे के बाद, और अगर सिक्स मीटर के ऊपर हो गया तो ट्वेंटी वन डे। स्लैब का भी वही, तीन दिन के बाद सॉफिट खोल दोगे और सात दिन के बाद अगर फोर पॉइंट फाइव मीटर का हो गया तो प्रॉप खोल पाओगे, और फोर्टीन दिन के बाद, फोर्टीन डे के बाद फोर पॉइंट फाइव मीटर के ऊपर हो गया तो आप फोर्टीन दिन के बाद, फोर्टीन डे के बाद ही स्लैब का प्रॉप खोलोगे। देखो Concreting समटाइम होता क्या है कि आपका जो कंक्रीट लेके जाता है ना, बहुत ऊपर से ऊपर से डाल देता है, तो इसकी वजह से सेग्रीगेट हो जाता है कंक्रीट का, हनीकॉम्ब क्रिएट होने का चांसेस रहता है, बहुत सारे प्रॉब्लम आता है, ठीक तरीके से कॉम्पैक्ट नहीं होता। तो इसी वजह से 1.5 मीटर हाइट का मेंटेन करना ही है एज पर एज कोड, ठीक है। मिनिमम इतना हाइट तो आप रखना ही, इससे ज़्यादा हाइट आप मत रखना, इससे कम रखना, सॉरी इससे कम रखना, मैक्सिमम इतना हाइट ही आप रख पाओगे, ठीक है। इससे ज़्यादा हाइट से आप कंक्रीट डाल नहीं पाओगे। देखो Quality of material, ये सारी चीज़ मैंने खुद से देखा है, ये सारी चीज़। देखिए ये इम्प्योरिटीज़ रहता है, क्ले रहता है। आपसे मैं ये भी देखा है कि वहाँ का जो, जो सेलर है, जो सैंड और स्टोन चिप्स सेल करता है, वो चले आता है कि यार मेरा सैंड में प्रॉब्लम क्या है, आप क्यों इसको रिजेक्ट किए हो। बहुत सारे इश्यूज आता है, लेकिन आप इंजीनियर से इसको अवॉइड नहीं करोगे। अगर सैंड में अगर कोई दिक्कत है, इम्प्योरिटीज़ है, क्ले है, तो इसको रिजेक्ट कर दो, ठीक है ना। मैं खुद से रिजेक्ट किया हूँ, मुझे मारने के लिए भी आया था, ये बहुत सारी स्टोरी टाइम है तो मैं बाद में बताऊँगा। तो ये बहुत सारे प्रॉब्लम आता है कि आप इसको रिजेक्ट करो। अगर क्ले है, इम्प्योरिटीज़ है, आ, कुछ चीज़, कुछ बेसिक टेस्ट वहाँ पर आप कर पाओगे, जो क्ले टेस्ट आप तो साइड से ही, जो सॉल्ट टेस्ट है ये भी आप कर पाओगे साइड से ही, टेस्ट लिख देख कर ही आप बोल पाओगे कि ये सॉल्ट है या नहीं। सल्फर टेस्ट, ये कुछ सारे कुछ चीज़ें बेसिक सा चीज़ है जो आपको वहाँ पर ही कर पाओगे और देख कर ही पता चलेगा कि सैंड कैसा है, देख कर ही आप बहुत सारी चीज़ बता दोगे। और स्टोन का भी, मतलब ये स्टोन का साइज़ में ना बहुत दिक्कत आता है, छोटा साइज़ दे देता है, ठीक है, तो छोटा साइज़ देता है, बहुत सारे छोटे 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 साइज़ देता है। वेल ग्रेड हो तो चलेगा, मतलब हर साइज़ का यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड साइज़ दे देता है तो वो ठीक है। लेकिन होता क्या है कि सारे छोटे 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 मतलब छोटे छोटे चिप, तो वो बिल्कुल नहीं चलेगा ना।
तो इसमें बहुत दिक्कत आ जाता है कि आप क्लाइंट अगर हैंडलिंग करोगे तो तो ये चीज़ देखना, ठीक है, क्वालिटी को आप देखना। तो देखो Lapping, इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया मैंने, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ पर जाकर देखना कि Lapping होता कैसे है, एलडी का कॉन्सेप्ट क्या है, तो ये चीज़ भी देखना। तो ऑब्वियसली बात है टेंशन जोन में फोर्टी डी और एल डी, इन दोनों में से जो ज़्यादा होगा वही दोगे, और कंप्रेशन जोन में ट्वेंटी फोर डी और एल डी। तो अगर यहाँ पर बहुत सारे लोग बोलोगे कि column तो कंप्रेशन मेंबर है तो वहाँ पर ट्वेंटी फोर डी दे रहे, आई वुड प्रेफर कि नहीं। अगर ये सोए होगा ना तो ऑपोजिट, अगर ये column हो गया, यहाँ से अगर लेटरल फोर्स आ गया तो ये ऑब्वियस सी बात है ऐसे सोए होगा। अगर ऐसे सोए हो रहा है तो ये जा ये वाला पोर्शन यहाँ का जो फाइबर है ये टेंशन में आ जाएगा ना, तो टेंशन में आने के चांसेस तो रह रहे रहेगा ना, तो आप उसको कंप्लीट कंप्रेशन मेंबर नहीं मान पाओगे, ठीक है। अगर बाइक्सियल मोमेंट आ गया तो ऑब्वियस सी बात है, यूनिएक्सियल मोमेंट आ गया तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर साइड पे टेंशन आने के चांसेस रहेगा, तो वहाँ पर भी आप ट्वेंटी फोर डी नहीं दे पाओगे, ठीक है। और ये एल डी ऑब्वियस सी बात है हर वक्त मेज़र करना, मेज़र करके एल डी को देखना कि कौन ज़्यादा है, तो इस एल डी को भी आप कंसिडर करना, ठीक है। तो थैंक यू. तो इसका पार्ट वन मैंने ये बनाया कि मैंने मेरा जो एक्सपीरियंस है साइट का, तो साइट विजिट जब मैं जाता हूँ विजिट करने में तो उसका एक्सपीरियंस मैंने बताया बनाया बताया है कि कुछ एक्सपीरियंसेस इससे ऐसा बहुत सारे एक्सपीरियंसेस है जो मैं शेयर शेयर करूँगा। तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thank you.